हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है सत्रह जून 2022 और आज की पंद्रह इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ। तो दोस्तों ये कुछ यहाँ पे अपडेट्स रहने वाले हैं, तो चलिए फिर शुरू करते हैं पहली अपडेट के साथ। तो ये पहली अपडेट, हिमाचल में चौबीस घंटों में आए हैं कोरोना के छब्बीस नए केस, इक्यावन हुए ठीक, कांगड़ा में ग्यारह, शिमला में सात, मंडी में चार, कुल्लू में दो, सोलन में एक, ऊना में एक। कुल संक्रमितों की संख्या हुई दो लाख पिचासी हज़ार तीन सौ सैंतालीस, एक्टिव केस हुए एक सौ सैंतालीस और अब तक जो है दो लाख इक्यासी हज़ार तिरसठ जो है ठीक हो चुके हैं। तो ये दोस्तों अभी तक की लेटेस्ट अपडेट है यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। तो विमान ईंधन में सोलह फीसदी वृद्धि, महंगी होगी हवाई यात्रा। विमान ईंधन का भाव जो है यहाँ पे बढ़कर बढ़ गया है और अब यह तक का सर्वोच्च स्तर है। तेल कंपनी ने बताया कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कीमतों में तेजी के बाद ये फैसला लिया गया है। एयरलाइन के कुल खर्च में एटीएफ का योगदान चालीस फीसदी का होता है। स्पाइस जेट समेत अन्य एयरलाइंस ने हवाई किराया दस से पंद्रह प्रतिशत तक महंगा करने का संकेत दिया है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, राष्ट्रपति चुनाव दो दिन में चौदह नामांकन, तीन रद्द। चुनाव आयोग द्वारा राष्ट्रपति चुनाव की अधिसूचना जारी करने के साथ ही नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है। पहले दिन यानी पंद्रह जून को ग्यारह और सोलह जून को तीन लोगों ने नामांकन किया। तीन नामांकन आवश्यक विधायी मानकों का पालन न करने के कारण रद्द हो गए। राष्ट्रपति के लिए स्वयं उम्मीदवार या उसका कोई प्रस्तावक व समर्थक भी नामांकन करा सकता है। संसद भवन के कमरा नंबर उनतीस में सुबह ग्यारह बजे से अपराह्न तीन बजे तक नामांकन किए जा रहे हैं। उम्मीदवार का संसदीय निर्वाचन क्षेत्र की मतदाता सूची में नाम दर्ज होना और इसका प्रमाणित होना अनिवार्य है। नामांकन के दौरान प्रत्येक उम्मीदवार को पंद्रह हज़ार रुपये नकद या सरकारी खजाने में जमा की रसीद को भी नामांकन के साथ लगाना अनिवार्य है। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। ओके, नेक्स्ट अपडेट ये रही, मल्टीटास्क वर्कर्स काउंसलिंग के दूसरे दिन पहुंचे चौरानवे अभ्यर्थी। अनुपस्थित रहने वाले अभ्यर्थियों को लेकर नहीं किया जाएगा कोई विचार। संजय उपनिदेशक कार्यालय पहुंचकर दस्तावेजों की जांच करवाई। प्रारंभिक शिक्षा उपनिदेशक कार्यालय हमीरपुर में चल रही मल्टीटास्क वर्करों की काउंसलिंग प्रक्रिया के दूसरे दिन वीरवार को शिक्षा खंड हमीरपुर के अंतर्गत आने वाली तेरह पाठशालाओं में काउंसलिंग की गई। इस दौरान आवेदनकर्ता एक सौ तीन अभ्यर्थियों में से चौरानवे अभ्यर्थी उपस्थित हुए, जबकि नौ अनुपस्थित रहे। राजकीय प्राथमिक पाठशाला डबरेड़ा, झटबाड़, झगड़ियाणी, बलोणी, ललीण, तलासी, जीबी, रोपा, सवाहल, मटाहणी, नेरी, खग्गल, नाल्टी और अबधियाल स्कूलों के मल्टीटास्क वर्करों के आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों ने सुबह साढ़े दस बजे प्रारंभिक शिक्षा उपनिदेशक कार्यालय हमीरपुर में पहुंचकर शाम पाँच बजे तक अपने दस्तावेजों की जांच कराई है। नेक्स्ट अपडेट ये रही। अग्निपथ योजना हिमाचल में बवाल, चक्का जाम कांगड़ा में पुलिसकर्मी पिटे, दो सौ अट्ठासी युवक हिरासत में। पीएम मोदी के रोड शो से पहले कांगड़ा के गग्गल में एनएच का पर विरोध में उतरे युवा, पोस्टर फाड़े, मंडी, हमीरपुर, ऊना, सिरमौर में भी प्रदर्शन। मोदी के रोड शो स्थल तक पहुंचने की कोशिश करने के कोशिश करने पर जो है बीस युवा हिरासत में। दस राज्यों में विरोध की आग, बिहार में पांच ट्रेनें फूंकी। तो ये दोस्तों आप इधर देख ही सकते हो। तो ये अग्निपथ योजना क्या है, तो इसमें जो है सिर्फ चार साल तक ही इसमें जो है नौकरी कर पाएंगे जो भर्ती होंगे, और भर्ती का प्रोसीजर वही रहेगा और सिर्फ चार साल तक इसमें नौकरी कर पाएंगे। और एज वही है साढ़े सत्रह से इक्कीस, बस इसीलिए हो रहा है कि चार साल मतलब क्या होता है, चार साल सिर्फ चार साल ही नौकरी होगी जो जो कोई भी आर्मी, इंडियन एयरफोर्स या नेवी में भर्ती होंगे उनकी। तो इसलिए ये सभी विरोध यहाँ पे हो रहे हैं। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। तो ये रही, कुल्लू में बारिश, शिमला में खिली धूप। प्रदेश के अधिकांश क्षेत्रों में वीरवार को मौसम साफ रहा। कुल्लू में हल्की बारिश हुई। राजधानी शिमला में दिन भर धूप खिली रही। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला ने बीस जून तक पूरे प्रदेश में मौसम खराब बना रहने का पूर्वानुमान जताया है। भारी बारिश और अधड़ का येलो अलर्ट भी जारी किया है। बुधवार रात हुई बारिश से वीरवार को प्रदेश के अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की कमी दर्ज हुई है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, रोहतांग का विकल्प बन रहा बारालाचा, हर रोज जा रहे पंद्रह सौ से अधिक वाहन, रोहतांग जैसा रोमांच नहीं। तो बारालाचा रोहतांग का विकल्प बन रहा है, इसकी वजह रोहतांग के लिए एक दिन में महज बारह सौ वाहनों के ही परमिट मिलना है। ओके, तो यहाँ पे मनाली लेह मार्ग पर स्थित बारालाचा के लिए रोजाना पंद्रह सौ से अधिक वाहन जा रहे हैं। इनमें लेह की ओर जाने वाले वाहन भी शामिल हैं। बारालाचा की ओर पर्यटकों के रुझान को देखते हुए हिमाचल पर्यटन विकास निगम ने बारालाचा के लिए अपनी लग्जरी बसें बस सेवा भी शुरू कर दी है। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, अब तीसरे दिन देंगे पानी, नया शेड्यूल किया जारी। अधिकारी बोले जहां पानी नहीं वहां भेजेंगे टैंकर, हेल्पलाइन नंबर भी किया जारी। बिजली कट को भी बताया जल संकट का कारण। नेक्स्ट अपडेट ये रही, अग्निपथ योजना के खिलाफ सी टू ने किया प्रदर्शन, केंद्र सरकार के फैसले को तानाशाही करार दिया। बोले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अब सेना को भी ठेके पर दे दिया। सैन्य भर्ती की नई योजना है राष्ट्रीय आपदा। तो ये आप देख सकते हो। देश के युवाओं से धोखा करने का लगाया आरोप।
और लाखों युवा जो है तीन सालों से सेना भर्ती की मांग कर रहे हैं, लेकिन राष्ट्रभक्त होने का नाटक करने वाली सरकार ने अभी तक जो है अब जो है ठेना सेका सेना को भी जो है ठेके पर दे दिया है। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है, ये आप इधर देख सकते हो। ओके, नेक्स्ट अपडेट ये रही। प्रदेश के सात केंद्रों में एक हज़ार सात सौ इकतीस विद्यार्थियों ने दिया H P U MAT. Next update ये रही। एच एस की परीक्षा के लिए आयोग ने मांगे आवेदन, तो विभिन्न श्रेणियों के भरे जाने हैं उनतीस पद, चौदह जुलाई तक कर सकेंगे आवेदन। कहाँ से करना है? H P P S C dot H P dot G O V से आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। नेक्स्ट अपडेट ये रही, केंद्रीय विश्वविद्यालय में भरे जाएंगे शिक्षकों के तिरसठ पद, तो ये भी दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। नेक्स्ट अपडेट ये रही, पुलिस मुख्यालय से परीक्षा के दिन केंद्रों के लिए भेजे जाएंगे प्रश्न पत्र। कांस्टेबल भर्ती परीक्षा मुख्यालय से परीक्षा केंद्र तक होगी वीडियोग्राफी। हिमाचल प्रदेश में तीन जुलाई को होने वाली पुलिस कांस्टेबल भर्ती की लिखित परीक्षा का प्रश्न पत्र पुलिस मुख्यालय में कड़ी सुरक्षा में रहेगा। परीक्षा के दिन केंद्रों के लिए प्रश्न पत्र भेजा जाएगा। इसके लिए पुलिस अधीक्षकों की जिम्मेदारी तय की जाएगी। प्रिंटिंग प्रेस में प्रश्न पत्र छपने से लेकर केंद्रों तक इसे भेजने की वीडियोग्राफी होगी। पुलिस कांस्टेबल भर्ती का प्रश्न पत्र लीक होने से सबक लेते हुए सरकार ने यह फैसला लिया है। परीक्षा केंद्रों में तैनात कर्मचारियों को भी इसके लिए विशेष प्रशिक्षण दिया जाएगा। ओके, तो ये तो दोस्तों हो गई इन सभी की बात। आ, पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा की बात भी हमने कर ली और अभी हम देख लेते हैं जो कुछ छूट गया है। तो हाँ, तो पहले बात कर लूँ कि एग्जामिनेशन फॉर्म किन के भरने हैं दोस्तों। बीटेक और एमबीबीएस के छात्रों के जो है यहाँ पे एग्जामिनेशन फॉर्म भरने का नोटिफिकेशन आ चुका है। इसके लिए मैंने कल एक स्पेशल वीडियो भी बना दी है, ठीक है, तो वो भी आप चेक कर लेना। इसके बाद दोस्तों मैं बात करूं तो ये बाकी तो हो ही चुका है। UG final year का रिजल्ट कब तक आ सकता है? तो दोस्तों अप्रैल मई में आप बता रहे हो कि आपके एग्ज़ाम हुए हैं, अगर अप्रैल मई ख़त्म हो गए तो अप्रैल के बाद मई जून, तो जुलाई में आपका रिज़ल्ट आ सकता है, ठीक है। और क्योंकि बीच में हड़ताल भी थी, प्रोफेसर्स टीचर्स की जो है यहाँ पे हड़ताल भी थी, तो उस हिसाब से देखें तो जुलाई में आपका रिज़ल्ट जो है दोस्तों आ सकता है। जून एंड या जुलाई में आपका रिज़ल्ट आ सकता है। अगर एच पी ओ जल्दी करेगा तो जल्दी भी आ सकता है। वैसे जुलाई तक आप मान के चल सकते हो कि जुलाई में आपका रिज़ल्ट जो फाइनल ईयर का है वो आ सकता है, पॉसिबिलिटी है। बाकी और जल्दी आएगा तब भी आपको पता चल जाएगा, ठीक है। बट ये सिर्फ एक पॉसिबिलिटी है कि मतलब अप्रैल मई जून जुलाई, अगर मई में ख़त्म होते हैं तो एक मंथ बाद फिर है ना, तो, तो एक ही मंथ है। बट थोड़ा यहाँ पे ये भी था, हड़ताल भी थी, तो उस कारण हो सकता है।
बट जुलाई में तो आना ही चाहिए आपका रिज़ल्ट। ओके, जो भी UG FINAL YEAR के स्टूडेंट्स हैं, जुलाई में आपका रिज़ल्ट आ सकता है, जून एंड या जुलाई में आपका रिज़ल्ट आ सकता है। ओके, बाकी जल्दी आएगा तो वो एच पी के ऊपर डिपेंड है। और बाकी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और हाँ, अपना कमेंट करके बताना कि आपको क्या लगता है कि कब तक आपका रिज़ल्ट आ सकता है। ठीक है, आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपका रिज़ल्ट कब तक आ सकता है, आपको क्या लग रहा है। ठीक है, ओके, थैंक यू।